सो हेलो गाइस, स्वागत है आप सबका एक और नए वीडियो में। तो यहाँ पे ESL Snapdragon Pro Series का चैलेंज सीजन यानी कि स्टेज टू का सीजन स्टार्ट हो चुका है और इसका ग्रुप स्टेज का डे वन कल था, जहाँ पे कमाल के मैचेस खेले गए। टोटल आठ मैचेस खेले गए। और अगर बात करें पॉइंट्स टेबल की तो यहाँ पे आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे कि सी ट्रिपल जी ने किस तरह से डोमिनेट किया। एट मैचेस में इतने ज़्यादा पॉइंट स्कोर किए। वो भी बात करेगा हम बुरीराम स्पोर्ट की तो उन्होंने भी चार मैचेस में 88 पॉइंट स्कोर किए। तो थाईलैंड की दोनों ही टीम ने बहुत ही कमाल का गेम प्ले दिखाया। तो यहाँ से टॉप सिक्स क्वालिफाई होंगी ग्रैंड फाइनल्स के लिए और जो बारह टीम्स बचेगी उनको प्ले आईएनएस में मौका दिया जाएगा और वहाँ से जो टॉप सिक्स टीम होगी वो भी क्वालिफाई हो जाएगी ग्रैंड फाइनल्स के लिए। तो इस तरह से इस टूर्नामेंट का फॉर्मेट होने वाला है। तो यहाँ पे जो थाईलैंड टीम्स थी उन्होंने बहुत ही अच्छा गेम प्ले दिखाया। और अगर बात की जाए और थाईलैंड टीम की जेबी स्पोर्ट और अटैक ऑल अराउंड, तो इन टीम्स ने भी बहुत अच्छा गेम प्ले दिखाया। तो अगर बात करते हैं ग्रुप स्टेज डे वन की, तो यहाँ पे सी ट्रिपल जी का एक अलग ही डोमिनेशन देखने को मिला। तो अभी बहुत से बंदों का सवाल है कि मतलब इस टूर्नामेंट को हम कहाँ पे देख सकते हैं, तो यहाँ पे मैटर करता है कि आप किस तरह के टीम्स को देखना चाहते हैं या किस लैंग्वेज में देखना चाहते हैं। तो अगर आपको थाईलैंड सर्वर की टीम्स को देखना है तो यहाँ पे आप E S L Thailand search कर सकते हैं या गरेना Free Fire थाईलैंड करके सर्च कर सकते हैं। और अगर आपको इंडोनेशियन टीम्स का टूर्नामेंट देखना है, यानी मतलब जहाँ पे इंडोनेशियाई लैंग्वेज में देखना है, तो आप यहाँ पे E S L Indonesia search कर सकते हैं। आपको यूट्यूब पे चैनल मिल जाएगा, वहाँ से जाके आप इस स्ट्रीम को देख सकते हैं। आज भी ये टूर्नामेंट होगा, तो इस टूर्नामेंट को जरूर से देखना। तो जैसा कि आपने पॉइंट्स टेबल में देखा कि यहाँ पे सी ट्रिपल जी ने बहुत ही अच्छा डोमिनेट किया और यहाँ पे टेबल पे टॉप पे रहे। तो अभी हम सी ट्रिपल जी की एक कमाल की फाइट देखने वाले हैं। हालांकि उन्होंने डे वन में बहुत अच्छी फाइट्स निकाली, बट यहाँ पे जो स्ट्रेटजी उन्होंने दिखाई वो नेक्स्ट लेवल थी। तो इस स्ट्रेटजी को हम इस वीडियो में एनालिसिस करने वाले हैं, तो वीडियो को एंड तक जरूर से देखना। तो सबसे पहले हम इस फाइट की सिचुएशंस को समझने का ट्राई करते हैं कि वास्तव में किस तरह से सिचुएशन क्रिएट हो रही है। तो यहाँ पे हमारे सी ट्रिपल जी के पास है चार प्लेयर और जेबी स्पोर्ट के पास भी है चार प्लेयर। और अगर बात की जाए पोको स्टार के पास तो उनके पास तीन प्लेयर है। तो यहाँ पे आप देखिए स्क्रीन पे, यहाँ पे जो हमारे सी ट्रिपल जी के प्लेयर्स है वो पोर्टल के द्वारा यहाँ पे घर के ऊपर पहुंच चुके हैं। तो इस तरह से ये फाइट होती है स्टार्ट और यहाँ पे सी ट्रिपल जी के दो प्लेयर घर के ऊपर आ चुके हैं और वहीं पे जेबी स्पोर्ट के प्लेयर उनके नीचे ही है। जेबी स्पोर्ट यही टीम है जो कि पहले ई अरीना के नाम से खेलती थी, तो बहुत ही कमाल के टीम है। यहाँ पे पोको स्टार के प्लेयर आपको स्क्रीन पे देखने को मिल रहे हैं, बट यहाँ पे जो सी ट्रिपल जी के प्लेयर है वो यहाँ पे हाइट का बहुत ही अच्छा एडवांटेजेस ले रहे हैं और कमाल का डैमेजेस दे रहे हैं। यहाँ पे पोको स्टार के प्लेयर्स को नॉक कर दिया गया और यहाँ पे क्लियर भी इजीली निकाल दिया जाएगा और कंटिन्यूसली यहाँ पे डैमेज डील किया जा रहा है। और पोको स्टार को अब जोन पे आना पड़ेगा क्योंकि जोन उनसे दूर जा रहा है। और यहाँ पे सी ट्रिपल जी अब यहाँ पे जेबी स्पोर्ट पे अटैक करिए और उन पे हाइट का एडवांटेज है तो वो ईजी नॉक निकाल सकते हैं। बट यहाँ पे जेबी स्पोर्ट के प्लेयर भी हार नहीं मान रहे और कंटिन्यूसली नेट्स के साथ नॉक्स निकालने का ट्राई करते हैं। यहाँ पे लिमिट नॉक हो जाते हैं जो कि मेन स्नाइपर प्लेयर रहते हैं और कमाल के स्नाइपिंग करते हैं। इस तरह से यहाँ पे बैकअप टूट जाता है और जे भी स्पोर्ट यहाँ पे प्रॉब्लम में आ चुकी है और यहाँ पे थ्री वर्सेस फोर सिचुएशन हो जाती है। और दूसरे एंगल पे यहाँ पे वन मोर को भी डाउन कर दिया गया, ऑन फाइव भी डाउन हो चुके हैं और पीटर और सी ओ जेड क्यू अकेले बचे हैं। तो यहाँ पे जो सी ओ जेड क्यू है ये भाई कमाल की स्नाइपिंग कर रहे हैं, हालांकि ये एक नेडर के रोल पे खेलते हैं, बट यहाँ पे ऑलराउंड एबिलिटी यहाँ पे मेन एडवांटेज देती है सी ट्रिपल जी के प्लेयर्स को, और हाइट की वजह से यहाँ पे सी ट्रिपल जी इस फाइट को अपने फेवर में करती है। और यहाँ पे तीन प्लेयर अभी भी सी ट्रिपल जी के बचे हैं, एक प्लेयर बचा है पोको स्टार का, एक बचा है जेबी का। तो इस फाइट में जो सी ट्रिपल जी ने यहाँ पे स्ट्रेटजी दिखाई, उनके प्लेयर की ऑल अराउंड एबिलिटी ने वहाँ पे इनको एडवांटेज दिया। यहाँ पे वन मोर भी स्नाइपिंग कर रहे थे और सी ओ जेड क्यू भी स्नाइपिंग कर रहे थे, जिसकी वजह से यहाँ पे हाइट एडवांटेज भी था। साथ में अगर आपकी स्नाइपर रहती है तो आप इजी नॉक निकाल पाते हैं। और यहाँ पे अभी केवल दो प्लेयर एक्स्ट्रा बचे हैं यहाँ पे पोको स्टार के, तो थ्री वर्सेस टू सिचुएशन हो जाती है। अभी भी आप अगर वन मोर को देखो तो यहाँ पे देखिए वन मोर एक अलग डायरेक्शन पे है कि अगर जैसे भी कोई प्लेयर आगे जाता है तो उसको ईजी निकाल सके। तो यहाँ पे एक प्लेयर को नॉक निकाल दिया गया और यहाँ पे केवल पोको स्टार का एक प्लेयर बचता है और उसको भी नॉक कर दिया जाता है। और इस तरह से इस फाइट को सी ट्रिपल जी ने अपने फेवर में किया। तो सी ट्रिपल जी के पास जो फायर एबिलिटी है वो नेक्स्ट लेवल है, क्योंकि ये लोग बहुत ही ज़्यादा रशिंग गेम प्ले करते हैं और इनके प्लेयर्स के बीच कोऑर्डिनेशन भी बहुत बढ़िया है और पीटर ऑन फायर का रस भाई एक नंबर है। तो इस तरह से इस फाइट को सी ट्रिपल जी ने अपने फेवर में किया। कैसी लगी आपको फाइट कमेंट करके जरूर बताना। और जो पोर्टल का बेहतरीन यूज़ किया गया वो नेक्स्ट लेवल था। अगर इस तरह से आप भी पोर्टल्स का यूज़ करते हैं तो आप भी ईजी फाइट्स निकाल सकते हैं। किस तरह से हाइट का एडवांटेज लिया गया पोर्टल के साथ, ये बहुत बढ़िया था। तो इस तरह से इस फाइट को अपने फेवर में किया सी ट्रिपल जी ने। कैसी लगी आपको फाइट कमेंट करके जरूर से बताना।